नमस्कार, सुप्रभात सभी आर एस I S प्रतिभागियों को मेरा नमस्कार। मैं डॉक्टर M.S. Bajrolia आपके सामने आर्थिक सर्वेक्षण की जो रिपोर्ट है उसका जो अगला चैप्टर है वो लेकर आ रहा हूँ। और लास्ट की जो क्लासें हुई उनमें आपके सामने Economic Survey का की हिस्ट्री, बजट की हिस्ट्री, Economic Survey की जो रिपोर्ट्स हैं वो किन परिस्थितियों में पेश की जाती हैं और एजाइल अप्रोच दुनिया के देशों में जो है वो इकोनॉमी को सुधारने के लिए जो वाटरफॉल अप्रोच जो स्ट्रेटजी चल रही है उसके बारे में अपन ने बात की और भारत ने जो स्ट्रेटजी अपनाई है एजाइल अप्रोच की उनकी बात की और बॉर्बेल रणनीति की बात की। इस प्रकार से अपन ने काफ़ी सारी चर्चा की। Economic Survey की जो रिपोर्ट है इस रिपोर्ट में भारत की इकोनॉमी को सुधारने के लिए क्या-क्या समाधान जो है वो हो सकते थे और किस तरह की स्ट्रेटजी अपनाई जा सकती थी। अब देखो, आपको पता होना चाहिए कि दुनिया के देशों में महंगाई दर बहुत ज़्यादा बढ़ रही है और मतलब अपन देखें तो यूएसए में तो महंगाई दर पिछले 40 वर्षों का रिकॉर्ड टूटा है, इतनी ज़्यादा हो गई है। यानी पिछले 40 वर्षों में जितनी महंगाई नहीं हुई उतनी अब जो है वो आसमान छू रही है। यानी यूएसए में देखा जाए तो इन्फ्लेशन रेट है वो 7.3 तक पहुंच गई है। अभी जनवरी का जो डेटा है वो ये बता रहा है कि इन्फ्लेशन रेट है वो 7.3 के लगभग आ गई है। इसी तरह से ब्रिटेन या यूरोपियन कंट्रीज़ हैं उनमें भी 25-30 वर्षों का रिकॉर्ड टूटा है और महंगाई दर बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। और इसी तरह से अपन और दूसरी जो कंट्रीज़ जो हैं उनकी बात करें, जैसे कजाकिस्तान में भी क्या है कि महंगाई दर इतनी ज़्यादा हो गई कि सरकारें बदलने के जो प्रयास हैं वो चल रहे हैं, विरोध हो रहा है। और इसी तरह से जैसे टर्की की बात करें तो टर्की में भी क्या है कि मुद्रा परिवर्तन का प्रस्ताव है वो दिया जा रहा है और बहुत महंगाई आसमान छू रही है। तो महंगाई जब इतने, इतनी ज़्यादा हो गई है, महंगाई को कम किया जाए या इकोनॉमी को सुधारने के प्रयास किए जाएं, ये वर्तमान में इस चीज़ की ज़्यादा ज़रूरत महसूस की जा रही है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज की जो क्लास है इसमें अपन बात करेंगे आज की क्लास में अपन बात करेंगे कि किस तरह से इकोनॉमी को सुधारने के जो प्रयास हैं वो अपनाए जाएं और इकोनॉमी सुधार के जो प्रयास हैं वो बेसिक प्लेटफॉर्म पे उनका डेवलपमेंट किस तरह से हो, जिससे क्या है कि भारत देश की इकोनॉमी है उसमें सुधार हो और जो अब तक जो सत्रहवीं, अठारहवीं, उन्नीसवीं शताब्दी है उस इन शताब्दियों में जो जो सामरिक सदी के नाम से जानी जाती थी ये सदियां, वो अब किस तरह से उनमें परिवर्तन हो रहा है इसकी भी बात अपन करेंगे। तो कहने का मतलब ये कि भाई कोई भी देश इकोनॉमी की जो प्लानिंग है वो ठीक से नहीं कर पा रहा है और इकोनॉमी की ये जो प्लानिंग दुनिया के देश कर रहे हैं जो वाटर वाटरफॉल अप्रोच पर आधारित है, ये परंपरागत और कन्वेंशनल अप्रोच है जो कि नुकसान कर रही है, समस्या जो है उसका समाधान नहीं निकल पा रहा है। लेकिन भारत ने जो अप्रोच अपनाई है, एजाइल अप्रोच, त्वरित दृष्टिकोण और बॉर्बेल रणनीति जो भारत ने अपनाई है, ये इकोनॉमी को सुधारने के लिए एक आ, कह सकते हैं कि उचित स्ट्रेटेजी जो है वो अपन इसको कह सकते हैं। और सुधार भी हुआ है इन इन वर्षों में। क्या है कि नाइनटीन टू थाउजेंड नाइनटीन और टू थाउजेंड ट्वेंटी के बीच जो कोरोना महामारी के दौरान अपन जिन समस्याओं से जूझ रहे थे उनमें क्या है कि उन समस्याओं का समाधान भी हुआ है और इकोनॉमी में क्या है, भारत की अर्थव्यवस्था भी जो है वो उभरी है। तो भारत सरकार ने इकोनॉमी के डाउनफॉल से उबरने के लिए, इकोनॉमी का जो डाउनफॉल जो चल रहा है, इकोनॉमी डाउनफॉल में जो चल रही है, इससे निजात पाने के लिए, निजात पाने के लिए पाने के लिए भारत सरकार भारत सरकार ने सरकार ने लास्ट क्लास में अपन ने बात की थी, एजाइल अप्रोच अपनाई, एजाइल अप्रोच अपनाई। और एजाइल अप्रोच से जो समाधान निकले ये अपने आप में बहुत उचित समाधान थे। एजाइल अप्रोच के कारण जो प्लान बने, बोरबेल रणनीति के प्लान थे, बोरबेल रणनीति के प्लान, बोरबेल रणनीति के प्लान, ये प्लान मेरे द्वारा आपको बताए गए Economic Survey की रिपोर्ट में ये है कि short term plan, short term plan और long term plan, long term plan बनाए गए। तो शॉर्ट टर्म प्लान है, इसमें ये वेरी सेफ प्लान था, बहुत ही सुरक्षित प्लान था और ये बहुत ही रिस्की प्लान था, इसको रिस्की प्लान कहा जा सकता है। यानी शॉर्ट टर्म प्लान का जो है वो मीनिंग भारत सरकार ने एक नारा दिया कि जान है तो जहान है, जान है तो जहान है। और इसी तरह से लॉन्ग टर्म प्लान में ये कहा गया कि जान भी है, जान भी है और जहान भी है, और जहान भी है। तो आपको इन सभी चीजों के बारे में बताया गया कि किस तरह से जो इंडियन गवर्नमेंट है, इंडियन गवर्नमेंट ने एजाइल अप्रोच अपनाई और एजाइल अप्रोच बोरवेल रणनीति पर आधारित थी, जिसमें दो प्रकार के प्लान जो है वो दिए गए। और ये जो दो प्रकार के प्लान हैं, ये दो प्रकार के प्लान शॉर्ट टर्म प्लान और लॉन्ग टर्म प्लान के अंतर्गत जो है वो इनकी बात की गई। शॉर्ट टर्म प्लान बहुत सेफ प्लान था और लॉन्ग टर्म प्लान है वो एक यूँ कह सकते हैं कि रोजगार के लिए जो प्लान दिया गया वो लॉन्ग टर्म प्लान था। कि सबसे पहले ये महसूस किया गया कि यदि जिंदा रहेंगे और सेफ रहेंगे, सुरक्षित रहेंगे तो रोजगार कर सकेंगे, जिंदा ही रहेंगे नहीं रहेंगे तो रोजगार कहाँ से होगा। तो यानी अपन डिटेल से अगर देखें तो बॉरबेल रणनीति में, बॉरबेल रणनीति का जो हिस्सा था एजाइल अप्रोच, एजाइल अप्रोच, इसमें short term plan, short term plan और long term plan, long term plan जो अपनाया गया इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा, भारत सरकार के द्वारा, देखो, इसके बारे में अपन रिपीटेडली बात कर रहे हैं। इसका कारण यह है कि इन सारी चीजों की समझ विकसित करना चाहते हैं। दोहराव इसलिए कर रहे हैं कि इनकी समझ जब अपने विकसित होगी तब अपन बजट के बारे में आगे से आगे अच्छी नॉलेज जो है वो अपडेट कर सकेंगे। तो शॉर्ट टर्म प्लान है, इसमें सिक्योरिटी का जो जाल है वो फैलाया गया, सिक्योरिटी नेट का फैलाव हुआ, सुरक्षा के जाल का फैलाव किया गया। यानी कह सकते हैं कि खाद्यान्न की आपूर्ति, फूड सिक्योरिटी प्लान बनाया गया, फूड सिक्योरिटी प्लान है, उसके अकॉर्डिंग बात की गई। खाद्यान्न आपूर्ति योजना, खाद्यान्न आपूर्ति योजना, योजना, खाद्य सुरक्षा योजना, खाद्य सुरक्षा योजना कह सकते हैं। इसके अलावा भारत सरकार ने प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण, गरीब कल्याण, कल्याण रोजगार योजना शुरू की, रोजगार योजना शुरू की। भारत सरकार ने शॉर्ट टर्म प्लान में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना शुरू की, जो कि अपने आप में सिक्योरिटी नेट का हिस्सा थी। छह स्टेट्स में जो है वो भारत सरकार ने ये योजना शुरू की। छह राज्यों में भारत सरकार ने ये प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना का योजना की शुरुआत की। यूपी कह सकते हैं, एमपी है, उत्तराखंड है, बिहार है, राजस्थान है और उड़ीसा। इन राज्यों में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना शॉर्ट टर्म प्लान के अंतर्गत शुरू की गई। इसके अलावा नगद, नगद केस हस्तांतरण की सुविधा है वो सरकार ने दी, नगद केस हस्तांतरण। इसके अलावा बैंकों की किस्त, बैंकों की या बीमा की किस्त, किस्त की अवधि में रियायत दी, अवधि में रियायत दी गई। ये शॉर्ट टर्म प्लान के अंतर्गत आता है कि जान है तो जहान है, जान है तो जहान का मतलब जान है तो आ, काम किया जा सकता है, रोजगार पैदा किए जा सकते हैं। लॉन्ग टर्म प्लान में आता है कि जान भी है और जहान भी है, जान भी है और जहान भी है, यानी जब हम सेफ हैं, सुरक्षित हैं, तो हम रोजगार पैदा कर सकते हैं। और रोजगार पैदा करने के लिए क्या करना पड़ेगा? रोजगार पैदा करने के लिए जो उदारीकरण का जो दौर आया, यानी 1991 में उदारीकरण का दौर था, और उसके बाद उसके बाद क्या है कि आ, कहने का मतलब कि सभी देशों की जो बाउंड्रीज हैं वो खोल दी गई, इन्वेस्टमेंट के लिए, व्यापार के लिए सारे रास्ते खुल गए। लेकिन कोरोना के दौरान जो है वो सभी देशों की, दुनिया के देशों की जो बाउंड्रीज हैं वो लॉक हो गई, और बाउंड्री लेस जो कंट्री हैं वो आ, साबित हो रहे थे सभी देश कि लॉकडाउन जो लगा उसमें जो ज़रूरत महसूस की गई कि किस प्रकार से है वो इकोनॉमी में सुधार लाने के लिए जो लॉन्ग टर्म प्लान है वो बनाया जाए, तो भारत ने इसमें बहुत ही शानदार जो प्रयास किए वो किए आत्मनिर्भर भारत अभियान चलाया, जो कि इन प्रयासों में एक महत्वपूर्ण प्रयास था। इसके अलावा प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम्स जो हैं वो चलाई गई 2020 में, जो कि चौदह सेक्टर्स में चलाई गई। कुल चौदह सेक्टर्स में प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम्स चलाई गई। इसी तरह से बहुत सारी जो योजनाएं हैं वो लॉन्ग टर्म, लंबे समय के लिए रोजगार पैदा करने के लिए भारत सरकार ने जो है वो इकोनॉमी को सुधारने के लिए चलाई।
यानी कहने का मतलब ये है कि लॉकडाउन में जब हम आत्मनिर्भर रहेंगे और किसी पर डिपेंड नहीं रहेंगे, तभी क्या है कि ये जो लॉन्ग टर्म जो प्लान है वो सही साबित हो सकता है और एजाइल अप्रोच जो है वो अपने आप में खरी खरी उतर सकती है। इसी तरह से एमएसएमई की परिभाषा बदली गई। एमएसएमई की परिभाषा परिभाषा में बदलाव आया, बदली गई और पहले अनलॉक अनलॉक वन आया, फिर अनलॉक टू आया, फिर अनलॉक थ्री आया। यानी लॉकडाउन के दौरान जो है वो धीरे धीरे करते करते सबसे पहले जो कुछ क्षेत्रों में क्या है कि जो रास्ते खुले और उनमें क्या है आदान प्रदान शुरू हुआ। फिर क्या है कि कुछ और विशेष क्षेत्रों में अनलॉक किया गया और अनलॉक थ्री में सभी क्षेत्रों के द्वार जो एक्सचेंज के लिए खोल दे, खोल दिए गए। तो इस तरह से लॉन्ग टर्म प्लान एक प्रकार से आत्मनिर्भर भारत अभियान है। उस आत्मनिर्भर भारत अभियान जो योजना है, इसने एजाइल अप्रोच को अपने आप में साबित किया और इसका जो दृष्टिकोण जो रहा, वो दृष्टिकोण क्या है कि भारत की इकोनॉमी को मजबूत करने के लिए बहुत ही उत्तम दृष्टिकोण रहा। भारत सरकार ने अपने आप में जो है वो पूरे दुनिया के सामने एक एक नया उदाहरण पेश किया। तो ये थी बॉर्बल रणनीति, जिसको डिटेल से अपन ने इसकी बात की। अब अपन बात करेंगे कि इस प्रकार से जो कोरोना पेंडेमिक के दौरान जो सुधार जो है वो भारत सरकार ने किए, इससे पहले क्या होता था? देखो, सत्रहवीं, अठारहवीं और उन्नीसवीं शताब्दी जो है, उन्नीसवीं सदी में इसको सामरिक सदी कहा जाता था, सामरिक सदी। और सामरिक सदी में तलवार से सोना खरीदा जा सकता था, सोना खरीदा जा सकता था।
सोने से तलवार नहीं खरीदी जा सकती थी। लेकिन जब बीसवीं सदी बीसवीं सदी में आर्थिक सदी जो आई, आर्थिक सदी का नाम बीसवीं सदी को दिया गया, इसमें सोने से तलवार खरीदी जा सकती है, जा सकती है, तलवार से सोना नहीं खरीदा जा सकता। ये एक आर्थिक सदी के रूप में जो है वो बीसवीं सदी और सत्रहवीं, अठारहवीं, उन्नीसवीं सदी सदी है, उसमें सामरिक सदी थी। और उसमें क्या है कि एक ये एक ये एक प्रकार का उदाहरण है कि उस समय तलवार से सोना खरीदा जा सकता था, लेकिन सोने से तलवार नहीं खरीदी जा सकती। और अब अब सोने से तलवार खरीदी जा सकती है, पावर बैलेंस किया जा सकता है और पावर बैलेंस दुनिया के देश कर भी रहे हैं, लेकिन तलवार से सोना नहीं खरीदा जा सकता। तो ये अपने आप में ये बात जो है वो सही साबित होती है। और कोविड नाइन्टीन में, कोविड नाइन्टीन में ये जो आर्थिक सदी का जो प्रारूप था, जिसमें सभी देशों के देशों के व्यापारिक रास्ते खुले थे, ये जो विचार है ये इस कोविड नाइन्टीन या कोरोना महामारी ने कोरोना महामारी ने यह उदारीकरण का विचार उदारीकरण का विचार पूर्णतया ध्वस्त कर दिया, पूर्णतया ध्वस्त कर दिया।
यानी जो विचार इकोनॉमी को सुधारने के लिए लाया गया था दुनिया के देशों द्वारा, ये विचार ही पूरी तरह से, ये विचार ही ध्वस्त हो गया। यानी सभी देश जो हैं उनमें कह सकते हैं बाउंड्री लेस, बाउंड्री लेस इकोनॉमी हो गई। और सब जो है वो देश हैं वो बाउंड्री लेस कंट्रीज के रूप में नजर आ रहे थे कि लॉकडाउन था, सीमाएँ, सीमाएँ लॉक थी, सीमाएँ लॉक थी और सीमाएँ लॉक थी तो कैसे उदारीकरण का जो विचार है उस विचार को फॉलो करते हुए और व्यापारिक समाधान या व्यापारिक रास्ते खोलने के प्रयास किए जा सकते थे। तो इस, इस समस्या का समाधान करने के लिए भारत ने एजाइल अप्रोच अपनाई, जो कि अपने आप में बहुत ही फायदेमंद साबित हुई। और भारत में, भारत में उदारीकरण की नीति कोविड नाइन्टीन में फेल होने के बाद, होने के बाद आत्मनिर्भर एबीए 2020 के अंतर्गत, अंतर्गत स्टार्टअप, स्टार्टअप में बढ़ोतरी की, स्टार्टअप में बढ़ोतरी की गई। और स्टार्टअप में बढ़ोतरी करने में यूएसए, चाइना और तीसरा स्थान जो था वो इंडिया का था। यानी भारत ने अपने स्टार्टअप्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ाए। तो एजाइल अप्रोच के अंतर्गत जो अपना आत्मनिर्भर भारत अभियान था, इसमें भारत ने क्या है कि कोविड नाइन्टीन में उदारीकरण की जो नीति है वो फेल साबित हो रही थी, तो स्टार्टअप्स में बढ़ोतरी की और भारत स्टार्टअप को बढ़ाने में तीसरे स्थान पर भारत जो है वो दुनिया के देशों के सामने नजर आया। तो इस तरह से भारत ने इकोनॉमी में सुधार करने के लिए ये महत्वपूर्ण प्रयास किए। अब देखो, आपको पता होना चाहिए कि Economic Survey Economic Survey में मैंने आपको बताया था कि पहला जो चैप्टर है, फर्स्ट जो चैप्टर है, यह है state of economy, state of economy यानी अर्थव्यवस्था की स्थिति, अर्थव्यवस्था की स्थिति। और मैंने ये भी बताया था कि इस चैप्टर से लगभग तीन चार क्वेश्चन जो है वो पीटी में पूछे जाते हैं और दो क्वेश्चन कंफर्म जो है वो मेंस एग्जाम में, यूपीएससी मेंस में आते हैं। चालीस नंबर के क्वेश्चन है इसमें सॉल्व होते हैं। तो स्टेट ऑफ इकोनॉमी में किस प्रकार का रिफॉर्म है वो शामिल किया गया। तो स्टेट ऑफ इकोनॉमी, अर्थव्यवस्था की स्थिति को सुधारने के लिए जो रिफॉर्म था वो था supply base reform, supply base reform यानी आपूर्ति को बढ़ाया गया, आपूर्ति को बढ़ाया गया। और आपूर्ति को बढ़ाना भारत देश के लिए बहुत ही कारगर रहा। भारत के लिए महंगाई इसीलिए चुनौती नहीं बनी, इसी कारण से भारत में महंगाई चुनौती नहीं बनी, चुनौती नहीं बन पाई, नहीं बन पाई। और दूसरा कारण यह भी था कि भारत ने महंगाई के आंकड़े सीपीआई आधार पर जारी, आधार पर, पर जारी किए जाने लगे। पहले डब्ल्यूपीआई के आधार पर डेटा जारी किए जाते थे और अब जो है वो सीपीआई के आधार पर जारी होने लगे। तो इससे और दूसरा जो कदम था वो था सप्लाई बेस्ड रिफॉर्म में आपूर्ति को बढ़ाया गया और इससे क्या है कि महंगाई जो है उसको थोड़ा रोका गया। भारत ही एक ऐसा देश था जिसकी जो ग्रोथ रेट है वो इस कोरोना पेंडेमिक के बाद में बढ़ी है। बाकी सभी देशों की चालीस, तीस, चालीस वर्षों के दौरान ग्रोथ रेट है वो डाउन आई है।
तो इस तरह से ये सारी चीजें आपके सामने हैं जिनमें रिक्वायरमेंट ये महसूस की गई कि निर्यात अधिक हो, निर्यात अधिक हो और दुनिया के, दुनिया के निर्यात अधिक हो और दुनिया के जो ज्यादातर देश हैं वो आयात अधिक करते हैं। आयात अधिक करने वाले, करने वाले देशों की इकोनॉमी सर्वाधिक प्रभावित रही, सर्वाधिक प्रभावित रही। जो देश आयात अधिक करते थे उनकी इकोनॉमी है वो इनमें, इसमें सबसे ज्यादा प्रभावित हुई। और मैंने आपको बताया भी था अभी कि अमेरिका, अ, जो है और यूरोपियन कंट्रीज हैं, टर्की, अ, कजाकिस्तान है, इन सभी देशों में क्या है कि महंगाई की दर बहुत ज़्यादा बढ़ गई, अ, और देश की जो, अ, इकोनॉमी है वो डाउनफॉल में चली गई। आपको ये भी बताया गया था कि इन्फ्लेशन है, इन्फ्लेशन दो से कम नहीं होना चाहिए, इन्फ्लेशन दो से कम नहीं होना चाहिए और दो से कम नहीं हो और छह से अधिक नहीं हो, यानी फोर प्लस माइनस टू जो व्यवस्था है वो होनी चाहिए। भारत में, भारत में अपन बात करें 2019-20 की, 2020-21 की, 2021-22 की और 2022-23 की, तो जो इन्फ्लेशन रेट जो रही वो 19-20 में 4% थी, 20-21 में 6.2% यानी 6 से बढ़ी, 21-22 में 5.2% और अभी 22-23 में अभी जनवरी में 5.3% है।
यानी कहने का मतलब इन्फ्लेशन जो रेट है वो छह से वापस कम आ गई है, यानी मुद्रास्फीति कम हो गई, मुद्रास्फीति, मुद्रास्फीति कम हुई है। कोरोना, कोरोना महामारी के बाद मुद्रास्फीति का कम होना बहुत ही आकर्षक परिणाम है। <clears throat> तो इन्फ्लेशन के क्या कारण हैं और मुद्रास्फीति देश, दुनिया के देशों में क्यों बढ़ रही है? इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन के क्या कारण है? दुनिया के देशों में, दुनिया के देशों में मुद्रास्फीति क्यों बढ़ रही है, इसकी बात अपन करेंगे। देखो, दुनिया के देशों में मुद्रास्फीति इसलिए बढ़ रही है क्योंकि महँगाई बढ़ रही है। मैंने आपको अभी बताया था कि महँगाई चरम पर है। दुनिया के सभी देशों में क्या है कि महँगाई की रेट है और वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ रही है, इसलिए मुद्रास्फीति बढ़ रही है। और मुद्रास्फीति जो है वो कम, मुद्रास्फीति कम कैसे हो सकती है? जब foreign exchange reserve, foreign exchange reserve किसी देश का मजबूत हो, रिजर्व अगर किसी देश का मजबूत हो तो मुद्रास्फीति कम की जा सकती है। भारत का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व वर्तमान में 630 बिलियन डॉलर के लगभग है, 633 बिलियन डॉलर, बिलियन डॉलर, 633 बिलियन डॉलर है। तो 633 बिलियन डॉलर भारत का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है, जो कि अपने आप में बहुत अच्छा कहा जा सकता है। बाकी देशों में, बाकी देशों में नहीं है। जैसे, जैसे बहुत कम जो फॉरेन रिजर्व है वो पाकिस्तान में ले लें, पाकिस्तान में, श्रीलंका में, पाकिस्तान और श्रीलंका में तो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व न के बराबर है, तो यहाँ महंगाई दर बहुत ज़्यादा बढ़ रही है और ये एक अच्छा संकेत नहीं है। इसी तरह से ब्राज़ील में भी फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो है वो कम है, टर्की में कम है, तो ये बढ़ती हुई महंगाई से जूझ रहे हैं ये देश। अब देखो अपन बात करें कि इस समय कम से कम 20 देश ऐसे हैं, इस समय 2021-22 में कम से कम 20 देश ऐसे हैं जिनकी इन्फ्लेशन रेट है वो 10% से अधिक है। इन्फ्लेशन रेट, इन्फ्लेशन रेट 10% से अधिक है और 10% से अधिक इन्फ्लेशन रेट होना अपने आप में इकोनॉमी है वो बर्बाद इकोनॉमी कही जा सकती है। 2019-20 में, 2019-20 में, ये 2020-21 की बात है, 20-21 में, 2020-21 में, 2019-20 में अपन बात करें, 19-20 में तो 13 देश ऐसे थे जिनकी इन्फ्लेशन रेट, इन्फ्लेशन रेट 10% से अधिक थी। 19-20 में 13 देश थे और 20-21 में जो है वो 20 देश ऐसे हो गए जिनकी इन्फ्लेशन रेट 10% से भी ज्यादा थी। आरबीआई ने अभी, आरबीआई ने अभी अपनी मॉनेटरी पॉलिसी जो जारी की, आरबीआई ने मॉनेटरी पॉलिसी, पॉलिसी जो जारी की इन्फ्लेशन में सुधार के लिए जारी की, इन्फ्लेशन में सुधार के लिए आरबीआई ने मॉनेटरी पॉलिसी में आने वाली जो रेपो रेट है, रेपो रेट और reverse repo rate, reverse repo rate, इसमें कोई बदलाव नहीं किया।
यानी यथावत रखा है। आरबीआई ने इनको यथावत रखा है, कोई भी चेंज नहीं किया है। इन्फ्लेशन मुद्रास्फीति को कम करने के लिए जो आरबीआई ने अभी मॉनेटरी पॉलिसी जारी की तो आरबीआई ने इनको यथावत रखा है ताकि देश में मुद्रास्फीति बढ़े नहीं, जो है वो कम रहे। तो, तो मैं आपको बता रहा था कि बात अपनी चल रही थी कि सप्लाई बेस्ड रिफॉर्म है। सप्लाई बेस्ड रिफॉर्म किस तरह से किए जाएं, स्टेट ऑफ इकोनॉमी है वो सप्लाई बेस्ड रिफॉर्म पर आधारित है। तो इकोनॉमी में दो ही प्रकार के रिफॉर्म होते हैं। अपन ये कह सकते हैं कि इकोनॉमी में आ, बेसिक रूप से दो प्रकार के रिफॉर्म हैं वो किए जा सकते हैं। इकोनॉमी में दो ही प्रकार के रिफॉर्म हो सकते हैं। इकोनॉमी में में रिफॉर्म रिफॉर्म अपन ले सकते हैं demand based reform, demand based reform और supply based reform, supply based reform. Demand based reform से मीनिंग है कि रोजगार बढ़े, रोजगार बढ़ाया जाए, बढ़े। तो रोजगार तो रोजगार जितना बढ़ना चाहिए उतना बढ़ नहीं पा रहा है। तो भारत सरकार जो है वो क्या कर रही है कि सप्लाई बढ़ा रही है, आपूर्ति बढ़ा रही है, यानी इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़े, इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़े, बढ़ाए जाने पर सभी संभव समस्याओं समस्याओं का समाधान निकल पाना आसान हो जाता है। डिमांड बेस्ड रिफॉर्म का मतलब रोजगार बढ़े, रोजगार जो है वो सरकार यदि नहीं बढ़ा पा रही है तो सप्लाई बेस्ड रिफॉर्म हो, और सप्लाई बेस्ड रिफॉर्म में इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़े ताकि सभी संभव समस्याओं का समाधान निकल पाना आसान हो। तो भारत सरकार ये प्रयास कर भी रही है और भारत सरकार के प्रयास है वो देश की इकोनॉमी है उसको बढ़ाने के लिए खरे भी उतरे हैं। अब देखो, अभी जैसे भारत सरकार का जो बजट पारित हुआ, इसमें क्या है कि मेनली तीन बिंदु सामने जो है वो अपने आए, जो कि अपन ये कह सकते हैं कि रोजगार बढ़ाना, टैक्स कम करना, टैक्स कम करना और यूं कह सकते हैं कि मनरेगा में रोजगार जो है वो बढ़ाया जाए, मनरेगा में रोजगार बढ़े, रोजगार बढ़ाया जाए। ये चीज रोजगार बढ़ाने वाली चीज है वो नहीं हुई, रोजगार नहीं बढ़ाए गए इस बजट में, टैक्स को कम भी नहीं किया गया, ये भी नहीं हुआ। और मनरेगा का जो बजट है, मनरेगा का बजट लगभग एक लाख करोड़ रुपए के लगभग आता था, अट्ठानवे निन्यानवे हजार करोड़ रुपए, हजार करोड़ रुपए के लगभग ये बजट आता था, पेश किया जाता था। ये तिहत्तर हजार करोड़ रुपए किया गया, करोड़ रुपए, यानी मनरेगा का बजट भी कम कर दिया गया। लेकिन एक चीज हुई, ये जो बाकी का अमाउंट है, शेष अमाउंट, अमाउंट जो है ये कैपिटल, कैपिटल एक्सपेंडिचर जो है, कैपिटल एक्सपेंडिचर में डाल दिया गया। बाकी का अमाउंट है वो प्रधानमंत्री गति शक्ति योजना, प्रधानमंत्री गति शक्ति योजना, गति शक्ति योजना के अंतर्गत कैपिटल एक्सपेंडिचर में डाल दिया गया। इसको कम तो किया गया लेकिन इसका उपयोग इसमें कर लिया गया, और टैक्स जैसे कम नहीं हुआ लेकिन बढ़ाया भी नहीं गया, रोजगार नहीं बढ़े, और रोजगार नहीं बढ़े ये एक ड्रॉबैक था, और इसका, इसको बैलेंस करने की कोशिश की गई कि सप्लाई बढ़ाई गई। तो जैसे यानी क्या प्रभाव पड़ा, एजाइल अप्रोच जो अपनाई, एजाइल, एजाइल जो अप्रोच भारत सरकार ने अपनाई, अप्रोच का का क्या प्रभाव रहा, क्या प्रभाव रहा, तो आप ये कह सकते हैं कि 2019-20, 2020-21, 2021-22 और 2022-23। 2019-20 में अपने देश की जो ग्रोथ रेट है ये लगभग उन्नीस बीस में और बीस इक्कीस में, और जैसे अपन इकोनॉमी की बात करें, अपनी इकोनॉमी कितनी थी तो भारत देश की इकोनॉमी है वो 2019-20 में लगभग 2.93 ट्रिलियन डॉलर थी, ट्रिलियन डॉलर, ट्रिलियन डॉलर, और ग्रोथ रेट है वो 4% थी। आपको बताया था पिछली क्लास में, ग्रोथ रेट 4% थी और अपने देश की इकोनॉमी 2.93 ट्रिलियन डॉलर थी। और इसी तरह से 20-21 में, तो 20-21 में ग्रोथ रेट है वो माइनस सेवन पॉइंट थ्री आई, तो देश की जो इकोनॉमी है वो 2.67 ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी थी, ट्रिलियन डॉलर। और इसी तरह से 21-22 में ग्रोथ रेट आई 9.2% और देश की जो इकोनॉमी है वो हो गई 3.1 ट्रिलियन डॉलर, 3.1 ट्रिलियन डॉलर, डॉलर। और जो संभव आगे संभावना जो है आगे के बजट में, बजट की आगे की क्लासों में भी बताया जाएगा, 8 से 8.5% इकोनॉमी जो है वो 2022-23 के बजट में बताई जा रही है और लगभग 5 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी का जो है वो अपन ने अनुमान लगाया है, 5 ट्रिलियन डॉलर ये अनुमानित है। तो कहने का मतलब 19-20 में अपनी इकोनॉमी है 2.93 ट्रिलियन डॉलर थी, 4% ग्रोथ रेट थी। फिर 2020-21 में अपना ग्रोथ रेट है वो बहुत कम हुआ, माइनस में चला गया, माइनस सेवन पॉइंट थ्री परसेंट, और दो पॉइंट छः सात ट्रिलियन डॉलर है वो अपनी इकोनॉमी उस समय पहुंची। 2021-22 में ग्रोथ रेट बढ़ी, 9.2% हुई, 3.1 ट्रिलियन डॉलर अपने देश की इकोनॉमी पहुंच गई। और 22-23 की बजट की बातें आगे भी अपन आगे क्लासों में करेंगे तो उस समय भी जो है उस चीज को बताया जाएगा। इसका मतलब, इसका मतलब हम कह सकते हैं कि रिकवरी तो हुई है, रिकवरी या सुधार हुआ है, सुधार निश्चित रूप से हुआ है, निश्चित रूप से हुआ है, निश्चित रूप से सुधार हुआ है। यानी अपन ये कह सकते हैं कि देश की इकोनॉमी वी शेप इकोनॉमी कही जा सकती है, वी शेप इकोनॉमी। यानी अपन बात करें जीडीपी और समय की, जीडीपी और समय के ग्राफ की, तो पहले जीडीपी ज़्यादा थी, फिर जीडीपी है वो कम हुई, पहले ज़्यादा थी कम हुई, और फिर जो है वो इकोनॉमी बढ़ी। तो ये वी वी शेप इकोनॉमी अपन ये कह सकते हैं कि भारत देश में वी शेप इकोनॉमी रही। वी शेप पहले ज़्यादा थी, कम हुई और फिर बढ़ी, वी शेप इकोनॉमी। तो वी शेप इकोनॉमी देश की इकोनॉमी मानी जा सकती है कि इकोनॉमी जो है वो पहले ज़्यादा फिर कम हुई और फिर इकोनॉमी है वो बढ़ी है। इस तरह से अपने देश की इकोनॉमी रही। तो रिकवरी निश्चित रूप से हुई है क्योंकि पहले चार परसेंट थी, चार परसेंट के बाद डाउन जो हुई वो minus seven point three percent हुई और नाइन पॉइंट टू परसेंट जो है हुई, और फिर क्या है कि अपन ये कह सकते हैं कि जो अनुमान है ये eight point eight point five percent का अनुमान है। तो इकोनॉमी वी शेप इकोनॉमी इस तरह से कही जा सकती है। और अब देखो जो सुधार हुए, जो सुधार हुए, सुधार के अनुसार, सुधार के अनुसार अपने देश की इकोनॉमी के शेप इकोनॉमी है, के शेप इकोनॉमी है। इसका कारण है सभी सेक्टरों में सुधार नहीं हुआ, सभी सेक्टरों में सुधार नहीं हुआ। यानी पहले इकोनॉमी जो है वो बढ़ी, पहले चार परसेंट थी, कम हुई, कुछ सेक्टरों में बढ़ी और कुछ सेक्टरों में कम हुई, कुछ सेक्टरों में, कुछ सेक्टरों में, सेक्टरों में सुधार हुआ, जैसे उद्योग के क्षेत्र में, उद्योग के क्षेत्र में है वो बहुत सुधार हुआ, लेकिन सेवा के क्षेत्र में सेवा क्षेत्र बहुत प्रभावित रहा, सेवा क्षेत्र प्रभावित रहा देश में। तो के शेप इकोनॉमी भी कहा जा सकता है। सुधार के अनुसार कुछ सेक्टरों में कमी हुई, कुछ सेक्टरों में बदलाव जो है वो आए, कुछ सेक्टरों में नकारात्मक बदलाव आए, नकारात्मक बदलाव आए। तो इसकी बात अपन ने जैसे लास्ट क्लास जो है उनमें अपन ने बात की कि किस तरह से कृषि, उद्योग और सेवा के क्षेत्र में क्या-क्या बदलाव आए और जो परिवर्तन हुआ उस परिवर्तन को भी अपन ने बताया था कि सबसे प्रभावित क्षेत्र क्या रहा और सबसे ज्यादा ग्रोथ जो है वो किस सेक्टर में हुई। तो, तो सुधार के अनुसार अपने देश की इकोनॉमी को के शेप इकोनॉमी कहा जा सकता है। के शेप इकोनॉमी क्या बताती है? के शेप इकोनॉमी ये बता रही है कि गरीब और अमीर और अमीर के बीच के बीच का गैप बढ़ रहा है, बीच का गैप बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। के शेप इकोनॉमी ये बताती है गरीब और अमीर के बीच का गैप जो है वो बढ़ रहा है, यानी गरीब और अमीर के बीच की खाई बढ़ती जा रही है। तो इसका अपन जो है वो देख सकते हैं कि जैसे जीडीपी है और समय के बीच कब कब किस तरह से जो है वो क्या बदलाव आए हैं। तो अपन कह सकते हैं कि किसी 2019-20 की बात करें अपन और तिमाही की बात करें, तिमाही में क्या बदलाव आए उसकी बात अपन अगर करें तो 19-20 की जो चार तिमाही हैं इनमें अपने देश की जो जीडीपी है वो कम हुई है, ग्राफ डाउन ही आया है। गरीब और अमीर के बीच का गैप कैसे बढ़ा, किस तरह से बदलाव आए, तो तिमाही के अनुसार अगर अपन इस ग्राफ को देखें तो चार जो तिमाही हैं 19-20 के दौरान इसमें 5.4% थी इकोनॉमी, 5.4% थी पहली तिमाही में, दूसरी तिमाही में 4.6% थी, तीसरी तिमाही में अपन अगर बात करें तो 3.3% थी और चौथी तिमाही में 3.0% थी। ये बात अपन कर रहे हैं 19-20 की। इसी तरह से अपन 20-21 की अगर बात करें, 2020-21 की अगर बात की जाए तो पहली तिमाही में, पहली तिमाही में इकोनॉमी डाउन थी, minus twenty two point four percent economy minus में थी। और दूसरी तिमाही में, दूसरी तिमाही में 20-21 में इकोनॉमी माइनस सेवन पॉइंट फोर यानी बढ़ी। तीसरी तिमाही में इकोनॉमी और बढ़ती है, ये पहली, पहले क्वार्टर में, दूसरे क्वार्टर में और तीसरे क्वार्टर में इकोनॉमी 0.5% और चौथे, चौथे क्वार्टर में, चौथी तिमाही में भी इकोनॉमी बढ़ी है एक पॉइंट छह परसेंट, एक पॉइंट छह परसेंट। यानी 19-20 और 20-21 की अपन तुलना करें तो 19-20 में जैसे ही कोरोना आया, कोरोना का जो, अ, पेंडेमिक महामारी आई, तो कोरोना के दौरान इकोनॉमी डाउन हुई और डाउन होकर पहली तिमाही में 22.4 पहुंच गई। फिर दूसरी तिमाही में 20-21 की दूसरी तिमाही में बढ़ी है माइनस सेवन पॉइंट फोर, फिर जीरो पॉइंट फाइव परसेंट और फिर एक पॉइंट छह परसेंट तक बढ़ी। यानी देश की इकोनॉमी में, अ, तिमाही के अनुसार सुधार हुआ। और इसी तरह से अपन बात करें कि 21-22 में, 2021-22 में, तो 21-22 में पहली तिमाही में इकोनॉमी 20.1% थी और दूसरी तिमाही में घटकर जो है वो इकोनॉमी कम हो गई, 21-22 में 9.2% तक पहुंच गई, जो Economic Survey की रिपोर्ट बता रही है। तो इस तरह से जीडीपी में इस तरह से बदलाव आया है। अब देखो अपन बात करें, ये है, ये ग्राफ जो है वो के शेप रिकवरी को दर्शाते हैं कि किस तरह से गरीब और अमीर के बीच का गैप बढ़ता जा रहा है, जीडीपी कम होती जा रही है और जीडीपी कम हो रही है, ये संकेत जो ये बताता है कि, अ, तिमाही के अनुसार, अ, जो बदलाव है जीडीपी में, ये, अ, आपको बताया गया ग्राफ के अकॉर्डिंग। अब देखो अपन बात करते हैं कि 2020-21 और 2021-22 इन दोनों वर्षों में किस देश की इकोनॉमी कम हुई और बढ़ी, इसका अगर अपन तुलनात्मक अध्ययन करें तो 2020-21 में अपने देश की जो इकोनॉमी है आठ पॉइंट तीन परसेंट और दो हज़ार दो हज़ार इक्कीस बाईस में, दो हज़ार इक्कीस बाईस में, दो हज़ार इक्कीस बाईस में और दो हज़ार बाईस तेईस की बात अपन करें, दो हज़ार बाईस तेईस की। आठ पॉइंट सात परसेंट। इसी तरह से चाइना की जो जीडीपी है वो कम हुई है और अमेरिका की जीडीपी है वो भी कम हुई है। तो कहने का मतलब भारत की जीडीपी है वो बढ़ी है और भारत की जीडीपी बढ़ने का सबसे बड़ा जो परिणाम है वो यही है कि भारत देश ने एजाइल अप्रोच अपनाई और एजाइल अप्रोच जो है उसके अकॉर्डिंग बॉर्बेल रणनीति से शॉर्ट टर्म प्लान और लॉन्ग टर्म प्लान बनाकर समस्याओं का समाधान करने की कोशिश की गई। अगली क्लास में अपन बात करेंगे ये जो जो इकोनॉमिक जो कंपैरिजन है इसकी अपन बात करेंगे और आगे Economic Survey की जो रिपोर्ट है उसको और आगे पढ़ेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।